Hello everyone, welcome to the Zorawar classes. और आज से हम अपना स्टार्ट करने जा रहे हैं CURRENT AFFAIRS भी। डेली CURRENT AFFAIRS की एक वीडियो रहेगी आपकी। टाइमिंग अभी डिसाइड नहीं हो पाई है इसकी, टाइमिंग भी हम डिसाइड कर लेंगे जल्दी। मोस्ट प्रोबेबली ये सुबह नौ बजे की रहेगी डेली क्लास, और ये डेली रहेगी जिसमें आपके दस क्वेश्चन रहेंगे हमेशा, ठीक है, दिन के दस क्वेश्चन। जैसे कि आज आपकी हो गई है उन्नीस अगस्त, तो उन्नीस अगस्त को आ गई जैसे कि, ठीक है, फिर कल आ जाएगी अपनी बीस अगस्त करके। इस तरीके से आपके दस क्वेश्चन, छोटा सा कैप्सूल, कैप्सूल कह लेंगे हम उसे, CURRENT AFFAIRS का, वो दस क्वेश्चन होगा आपके सामने डेली आएगा। सुबह नौ बजे ही मोस्ट प्रोबेबली मैं इसको रखूंगा। फाइनल करके मैं आपको ग्रुप में इसका टाइम भी बता दूंगा। अब prt में हमें पता है कि prt में जो जीके का सेक्शन आता है वो आता है हमारा दस नंबर का, और दस में से हमने डिस्कस किया था लास्ट टाइम कि पाँच से छः जो है हमारी वो CURRENT AFFAIRS रहती है। और ये CURRENT AFFAIRS ना हम पूरी में से पूरे नंबर इसके CURRENT AFFAIRS के हम ले सकते हैं, कर सकते हैं, ठीक है ना। देखो जीके तो बहुत बड़ी है, उसका कोई अंत नहीं है, कहाँ तक पढ़ोगे जीके को, geography, science, history, political science, CURRENT AFFAIRS, पता नहीं क्या क्या है उसमें। लेकिन CURRENT AFFAIRS को आप पिछले सिर्फ छः से सात महीने की पढ़ के जो ये पाँच से छः नंबर आएंगे ना, इसको आप पाँच से छः में से पाँच से छः में तब्दील कर सकते हैं। तो इसलिए CURRENT AFFAIRS इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, और इसलिए हम इसको डेली लेके चलेंगे। अब डेली CURRENT AFFAIRS का हमारा ये सेक्शन रहेगा। उसके बाद बात करते हैं tgt वालों के लिए। भैया tgt वालों के लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है CURRENT AFFAIRS, क्योंकि इसका सेक्शन जो है वन फिफ्टी में से फोर्टी मार्क्स का आता है, और फोर्टी में से आप थर्टी फाइव प्लस स्कोर कर सकते हैं अगर पिछली वही दस महीने की आप अच्छे से CURRENT AFFAIRS पढ़ लें। तो आज से हमने स्टार्ट कर ही दिया है, और बाकी इसकी पीडीएफ जो है आपको ग्रुप में मिलती रहेगी। अब ग्रुप में जुड़ने का तरीका मैंने बताया हुआ है, जो लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं, जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, वो मेरे को eight six three eight double zero double eight three two इस पे जो है व्हाट्सअप कर सकते हैं अपनी डिटेल्स, जिसमें आपका नेम, आपकी पोस्ट, आप prt के लिए तैयारी कर रहे हैं या tgt के लिए कर रहे हैं, और आपका मीडियम हिंदी है या इंग्लिश है। और हम जो जीके पढ़ेंगे ये, ये हम सिर्फ हिंदी में पढ़ेंगे। हिंदी में हम इसलिए पढ़ेंगे क्योंकि जीके है, इसमें कोई ऐसे वर्ड्स नहीं है कि इंग्लिश मीडियम वालों को प्रॉब्लम होगी, और हिंदी में पढ़ के हमें चीज़ें ज़्यादा ही समझ आती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ रह गई, मैंने अपना बता दिया आपको, व्हाट्सएप ग्रुप नंबर दे दिया, उसमें जो आपको चीज़ें देनी है वो आप उस पर भेज सकते हैं। और नीचे आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी ये क्वेश्चंस जो हैं क्विज की फॉर्म में आते रहेंगे। आगे ये भी स्टार्ट करेंगे धीरे धीरे, ठीक है ना। तो नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक है उस डिस्क्रिप्शन में, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलो फ्रेंड्स, ठीक है, फिर आज की जो है अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को किस राज्य का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो इसका आंसर है गोवा का। गोवा का क्यों दिया गया मैं बता दूं आपको। जो गोवा के हमारे राज्यपाल थे पहले आ, सत्यपाल सिंह, उनको भेज दिया गया है किसी और राज्य में। अब वो राज्य कौन सा है वो आगे डिस्कस करेंगे, वो क्वेश्चन फिर आगे भी आएगा तो वो मैं वहां पे बता दूंगा। अभी हमें क्या ध्यान रखना है कि जो हमारे महाराष्ट्र के राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी जी, उनको अभी गोवा का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है एज अ राज्यपाल। ठीक है, अब मैं इनके बारे में अगर आपको बता दूं तो महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को गोवा का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। भगत सिंह कोश्यारी पिछले साल सितंबर में सी विद्यासागर राव की जगह महाराष्ट्र का राज्यपाल बना गया था उन्हें। ठीक है, अभी उनके कार्यकाल को साल भर भी पूरा नहीं हुआ था कि उन्हें गोवा का भी अतिरिक्त प्रभार दे दिया गया है। भाजपा से ने 2008 में उन्हें राज्य राज्यसभा भेजा था। वे 2014 में 14 के जो लोकसभा के चुनाव हुए थे वहां से नैनीताल सीट से जीते थे और संसद पहुंचे थे और विद्यार्थी जीवन में वो आरएसएस से जुड़े हुए थे। तो ये चीज हो गई इसके बारे में, पहले क्वेश्चन के बारे में। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अपना सेकंड क्वेश्चन। जी, ये चीज आपने सुनी होगी एक दो दिन पहले ही, शास्त्रीय संगीत के प्रसिद्ध गायक का हाल ही में अमेरिका में 90 साल वर्ष की उम्र में उनका निधन हो गया। वो कौन थे? ठीक है, वो थे हमारे पंडित जसराज। इनका न्यू जर्सी में जो निधन हुआ अभी एक दो दिन पहले न्यूज आई हुई थी आपके न्यूज़पेपर में, तो इनके बारे में बता दें, जाने माने शास्त्रीय गायक पंडित जसराज का अमेरिका में 17 अगस्त 2020 को निधन हो गया। वे 90 साल के थे। उन्होंने अमेरिका के न्यू जर्सी में अंतिम सांस ली। पंडित जसराज का जन्म 28 जनवरी 1930 को हिसार हरियाणा में हुआ था। उनके पिता पंडित मोतीराम जी भी मेवात घराने में एक संगीत संगीतकार थे। उन्हें साल 2000 में भारत सरकार की ओर से पद्मा भूषण से भी सम्मानित किया गया था। पंडित जसराज ने भारतीय शास्त्रीय संगीत को एक नई ऊंचाई दी थी। ठीक है जी, ये अपना हो गया सेकंड क्वेश्चन। ये सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके करंट से रिलेटेड है और एग्जाम में आने के लिए बिल्कुल तैयार रहते हैं। थर्ड क्वेश्चन हमारे केंद्रीय गृह मंत्रालय ने हाल ही में किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर बनारस करने को मंजूरी प्रदान की है? इसका आंसर है जी बी, मुडाहिडी रेलवे स्टेशन। ठीक है, अब इसके बारे में आपको मैं जानकारी दे दूं, इससे पहले एक और रेलवे स्टेशन का नाम चेंज हुआ था उत्तर प्रदेश में, अगर किसी को पता है तो कमेंट में बताएं। वो था मुगल सराय रेलवे स्टेशन, जिसका नाम बदलकर पंडित दीनदयाल दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन कर दिया गया था। उत्तर प्रदेश में अब एक और रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया है, मंडू आडीही रेलवे स्टेशन का नाम अब बनारस के नाम से जाना जाएगा। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने मंडुआडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदल बदलकर बनारस करने की मंजूरी जो है वो दे दी है। ठीक है ना, ये चीज हमें ध्यान रखनी है। थर्ड क्वेश्चन हो गया, फोर्थ देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ जी, सीबीआई के किस पूर्व विशेष निर्देशक को सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ का नया महानिर्देशक नियुक्त किया गया है? सिंपल सा क्वेश्चन है, राकेश अस्थाना।
केंद्र सरकार ने सीबीआई के पूर्व विशेष निदेशक रा, राकेश अस्थाना को बीएसएफ का महानिर्देशक नियुक्त किया है। राजेश अस्थाना अभी नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के महानिदेशक पद को संभाल रहे थे। वे नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के महानिदेशक के अतिरिक्त प्रभार भी बने रहेंगे। राकेश अस्थाना पद का कार्यभार संभालने की तारीख से 31 जुलाई 2021 तक बीएसएफ के महानिदेशक के रूप में रहेंगे। वे दो उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईएएस अधिकारी भी रहे हैं। ठीक है, ये इतनी सारी जानकारी मैं आपको साथ साथ में इसलिए दे रहा हूं, आप इसको बाद में भी सुन सकते हैं और बाद में नहीं सुनना है आपको तो भैया सिंपल सा है, जो आंसर है वो देखते रहो और आगे बढ़ते रहो। ठीक है, वैसे जो जानकारियां देते हैं साथ साथ में इसको रखना आपके लिए अच्छा है, क्योंकि क्वेश्चन जो है ना इन जानकारी में से बन जाते हैं कि जो राकेश अस्थाना जी थे ये बीएसएफ में आने से पहले कहाँ पे थे, कौन से बैच के थे, कुछ भी बन सकता है। देखो करंट से तो क्वेश्चन और जीके से क्वेश्चन कहीं कुछ भी आ सकता है। पांचवा क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस देश ने बांग्लादेश की तीस्ता नदी परियोजना के लिए एक बिलियन कर्ज देने की घोषणा की है? ये नेक्स्ट क्वेश्चन है। हाँ जी, कौन सा देश है वो? उस देश का नाम है हमारा चीन। चीन ने बांग्लादेश को तीस्ता नदी परियोजना के लिए एक बिलियन कर्ज देने की घोषणा की है। नेपाल के बाद अब चीन ने बांग्लादेश को अपनी आर्थिक मदद से लुभाने की कोशिश करनी शुरू कर दी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मई महीने में बांग्लादेश के वित्त मंत्रालय ने रंगपुर इलाके में तीस्ता नदी प्रबंधन परियोजना के लिए आठ सौ तिरपन मिलियन डॉलर की मदद मांगी थी। ये पहली बार है कि जब चीन बांग्लादेश की नदी प्रबंधन योजना से जुड़ी किसी परियोजना में शामिल हो रहा है और फंडिंग के लिए कर्ज दे रहा है। ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि चीन बांग्लादेश को इस तरीके से कर्ज दे रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अपने छठे क्वेश्चन पे। हाँ जी, ये देखिए, मदारी और दृश्यम फिल्म के किस निर्माता का हाल ही में निधन हो गया? ये आपने सुना होगा अभी, जो दृश्यम एक अजय देवगन की मूवी आई थी वो, और अपनी मदारी जो है इरफान खान वाली मूवी थी, उनके जो निर्देशक, इतनी अच्छी अच्छी मूवीज के जो निर्देशक थे, उनका हाल ही में एक दो दिन पहले निधन हो गया है। ये चीज़ भी मैंने न्यूज़पेपर में सुनी थी, पढ़ी थी, आपने भी सुनी या पढ़ी होगी। इसका आंसर होगा ए, निशिकांत कामत जो है उनका नाम था। निशिकांत कामत ने अजय देवगन और तब्बू स्टारर फिल्म दृश्यम और इरफान खान स्टारर फिल्म मदारी जैसी फिल्म को डायरेक्ट किया है। इसके अलावा उन्होंने जॉन इब्राहिम के साथ फोर्स और रॉकी हैंडसम जैसी फिल्म भी बनाई है। निश, निशिकांत कामत का जन्म महाराष्ट्र में ही हुआ था, मराठी थे वो। उन्होंने साल 2005 में मराठी फिल्म डोंबिवली फास्ट से डायरेक्शन में डेब्यू किया था। उनकी पहली ही फिल्म को मराठी बेस्ट फीचर फिल्म का नेशनल अवार्ड भी दिया गया था। यह फिल्म उस साल की सबसे बड़ी हिट मराठी फिल्मों में से एक थी। ठीक है, उसके बाद इन्होंने बॉलीवुड में अपना डेब्यू किया और यहाँ पे भी इन्होंने क्या किया, मूवीज बनानी, डायरेक्ट करनी स्टार्ट की। सेवेंथ क्वेश्चन पे आते हैं। यस, सेवेंथ क्वेश्चन, हाल ही में किस आईपीएस अधिकारी को गृह मंत्रालय के अतिरिक्त मामलों के लिए विशेष सचिव नियुक्त किया गया है? सेवेंथ का आंसर जी, हाँ जी, सेवेंथ का आंसर होगा आपका सी वी एस के कौमुदी। वी एस के कौमुदी वो आईपीएस अधिकारी हैं हमारे, जिनको गृह मंत्रालय के अतिरिक्त मामलों के लिए विशेष सचिव नियुक्त किया गया है। इनके बारे में बता दूं अगर मैं आपको, तो पुलिस अनुसंधान और विकास ब्यूरो पीबीआरडी के मौजूदा प्रमुख कौमुदी का ट्रांसफर करके उन्हें गृह मंत्रालय में विशेष सचिव आंतरिक सुरक्षा के पद पर तैनात किया गया है। ये आंध्र प्रदेश कैडर के 1986 बैच के हमारे आईपीएस अधिकारी हैं, जो वर्तमान में पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो के महानिदेशक के रूप में कार्यरत हैं और वे 20 नवंबर 2020 तक इस पद पर रहेंगे। उसके बाद उनकी सेवानिवृत्ति हो जाएगी, जिसमें वो रिटायर हो जाएंगे। ठीक है जी, ओके, ये क्वेश्चन हो गया अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। फ्रेंड्स, आप मेरे को कमेंट में ये करके ज़रूर बताएं इसी वीडियो में देख रहे हैं साथ में, कि मैं जिस तरीके से बता रहा हूँ, इतनी सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ सबके बारे में, ये दूं या सिर्फ क्वेश्चन पढ़ूं और उसका आंसर बताऊं। आप इस तरीके से जानना चाहते हैं या जिस तरीके से मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ उसका आंसर बताता हूँ और उसके पीछे फिर क्या रीजंस हैं, थोड़ी बहुत उसकी क्या जानकारी है उसमें वो बताता हूँ, वो ज़रूर मेरे साथ शेयर करें कमेंट में। आप मेरे को टेलीग्राम, व्हाट्सएप में जो मैंने बताया हुआ वहाँ पे भी आप मेरे को इस चीज़ से बता सकते हैं पर्सनल मैसेज करके। यस, यूनाइटेड किंगडम ने भारत को, यूनाइटेड किंगडम मतलब इंग्लैंड, यूके ने भारत में कितने मिलियन पाउंड का invest innovation challenge fund launch किया है? इसका आंसर है आपका ए, तीन मिलियन पाउंड का। यूनाइटेड किंगडम ने भारत में तीन मिलियन पाउंड का इनोवेशन चैलेंज फंड लॉन्च किया है कोविड नाइन्टीन और जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए उद्योगों और शिक्षाविदों में भारतीय वैज्ञानिकों का समर्थन करने हेतु यह फंड लॉन्च किया गया है। ठीक है जी, इस फंड ने कर्नाटक में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्लस्टर और महाराष्ट्र में भविष्य की गतिशीलता क्लस्टर से जुड़ने के लिए इन्वेस्टरों को आमंत्रित किया है। यह पहल यूके भारत टेक साझेदारी के निर्माण में मदद करेगी। आगे जाके भी ऐसी चीजें होती रहेंगी। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अपना नाइन्थ क्वेश्चन। हाल ही में मेघालय का राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया? मैंने सबसे पहले क्वेश्चन में बताया था कि गोवा के जो अभी एट प्रेजेंट राज्यपाल थे डॉक्टर सत्यपाल मलिक, अब उन्हें मेघालय भेज दिया गया है और जो आपके हमारे गोवा के अब नए राज्यपाल हैं जिन्होंने अतिरिक्त कार्यभार संभाला गया है वो हमारे भगत सिंह कोश्यारी जी हैं। ये चीज़ मैंने आपको बता दी थी। ठीक है, तो अब मैं आपको सत्यपाल सिंह जी के बारे में बता देता हूँ। गोवा के राज्यपाल सत्यपाल सिंह मलिक को मेघालय का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। सत्यपाल मलिक अगस्त 2018 से अक्टूबर 2019 तक जम्मू कश्मीर के राज्यपाल रहे थे। बिहार से उन्हें वहां भेजा गया था। सबसे पहले वो बिहार में थे, बिहार से फिर उन्हें जम्मू कश्मीर भेजा गया था। फिर जम्मू कश्मीर के बाद सत्यपाल मलिक को पहली बार बिहार के राज्यपाल के तौर पर नियुक्त किया गया था। उन्हें 2018 में कुछ महीनों के लिए उड़ीसा के राज्यपाल का भी अतिरिक्त प्रभार दिया गया था। बिहार के साथ साथ उड़ीसा का भी संभाला था उन्होंने। मलिक दो इक्कीस अप्रैल 1990 से 10 नवंबर 1990 तक केंद्रीय राज्य मंत्री भी रह चुके हैं पर्यटन के, ठीक है। और अब वो कहाँ के हैं राज्यपाल? अब वो मेघालय के राज्यपाल चुने गए हैं, उनको वहां पे नियुक्त किया गया। आज का लास्ट क्वेश्चन जो है वो आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। भारतीय रेलवे किस राज्य में दुनिया का सबसे लंबा पियर ब्रिज का निर्माण कर रहा है? इसका आंसर है मणिपुर। मणिपुर में सबसे लंबा पियर ब्रिज का निर्माण कर रहा है भारतीय भारतीय रेलवे। भारतीय रेलवे की तरफ से दुनिया के सबसे ऊंचे रेल पुल का काम चल रहा है। यह पुल पूर्वोत्तर रेलवे की ओर से मणिपुर में तैयार किया जा रहा है। यह 111 किलोमीटर लंबे रेलवे प्रोजेक्ट का हिस्सा है। यह पुल 141 मीटर ऊंचाई पर बनाया जा रहा है। एक तरह से यह पुल कुतुब मीनार से भी दुगना ऊंचा होगा, कुतुब मीनार से भी दुगना ऊंचा। यह यूरोप के मोन्ट्रेगो में बने एक सौ मीटर ऊंचे पुल का रिकॉर्ड तोड़ देगा। 703 मीटर लंबे इस पुल का निर्माण इम्फाल से 65 किलोमीटर दूर नोनी जिले में एक गांव पड़ता है, वहां पर वहां किया जा रहा है, ठीक है जी। और इसमें लागत आने वाली है आपकी 280 करोड़ की इस निर्माण में, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये आज के लिए था आपके 10 क्वेश्चन। एक बार आप फिर से जाके देख सकते हो और मेरे को कमेंट में ज़रूर बताएं कि जिस तरीके से हम ये आज मैंने आपको बताया इस तरीके से करूं या इसमें आपका टाइम खराब हो रहा है, मैं सीधा क्वेश्चन लूँ 10 और 10 क्वेश्चनों के आंसर जो है आपके साथ शेयर कर दूँ, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो like the video, subscribe my channel अगर आप नए हैं, और मेरे व्हाट्सएप चैनल या टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जुड़ें। अभी के लिए इतना ही। अब रात को 9 बजे अपनी लाइव क्लास रहेगी, उसमें मिलते हैं। आज का टॉपिक, आज का सिलेबस के हिसाब से, आज के शेड्यूल के हिसाब से जो भी रहेगा। Thank you everyone, bye, take.